सोग गुना बढ़ जाती है खुबसूरती महज मुश्कराने से लेकिन फिर भी बाज नहीं आते लोग मुँ फुलाने से कहते हैं कि हमारे चेरे पर मुश्कराहट का मतलब King of Confidence यानी मुश्कराहट हमारे आत्युस्वास को दरसाती है एक बार एक कवी एक बाग से गुजर रहे थे बाग में हजारो फूल खिले वे थे और सारे फूल मुश्कराते हुए नजर आ रहे थे उस बाग का नजारा सुवर्ख के समान था कवी महोजय एक फूल के पास गए और बोले मित्र तुम कुछ दिनों में मुर्जा जाओगे तुम कुछ दिनों में इस मिट्टी में मिल जाओगे तुम फिर भी मुश्कराते रहते हो इतनी ताजगी से खिले रहते हो क्यों लेगिन फूल कुछ न बोला इतने में एक तितली कहीं से उड़ती हुई आई और फूल पर बैठ गई काफी देर तक तितली ने फूल की ताजगी का आनद उठाया और फिर उड़कर चली गई अब कुछ देर बाद एक भवरा आया और फूल के चारोर घूमते हुए मधूर संगीत सुनाया और फिर फूल पर बैठ कर खुसुब बटोरी और थोड़ी देर बाद महां से उड़कर चला गया थोड़ी देर बाद एक मधूमक्की जुमती हुई आई फूल पर आकर बैठ गई ताज़ा और सुगंदित पराग पाकर मधूमक्की बहुत खुस हुई और सहद का निर्मान करने उड़ चली कुछ देर बाद एक छोटा बच्चा बाग में अपनी मां के साथ खेलने के लिए आया खिलते फूल को देखकर उसका मन बहुत परसन हुआ उसने कौमल हातों से फूल को इसपर्श किया और खुस होता हुआ फिर से खेल में लग गया अब फूल ने कवी से कहा देखा पल भर के लिए ही सही लेकिन मेरे जीवन ने ऐसे नजाने कितने लोगों खुसिया दी है इस छोटे से जीवन में मैंने बहुत सारे चेरों को मुस्कान बिखेरी है मुझे पता है कल इस मिट्टी में मुझे मिल जाना है लेकिन इस मिट्टी नहीं मुझे ये ताजगी और सुगन्दी है तो फिर इस मिट्टी से मुझे कोई सिकायत नहीं मैं मुस्कुराता हूँ क्योंकि मैं मुस्कुराना जानता हूँ मैं खिर्खिलाता हूँ क्योंकि मैं खिर्खिलाना जानता हूँ मुझे अपने मुर्जाने का गम नहीं है मेरे बाद कल फिर इसी मिट्टी से एक नया फूर्ख खिलेगा और फिर से ये बाग सुगंदित हो जाएगा ना ये ताजगी रुकेगी और ना ही ये मुस्कराहट यही तो जीवन है अगर आप एक अध्यापक हैं और जब आप मुस्कराते हुए कक्षा में परिविश करेंगे तो देखिए सारे बच्चों के चेरे पर मुस्कान च्छा जाएगी अगर आप एक डाक्टर हैं और मुस्कराते हुए मरीज का इलाज करेंगे तो मरीज का आत्मिस्वास दोग ना हो जाएगा जब आप मुस्कराते हुए साम को घर में सुक बुसेंगे तो देखना पूरे परिवार में खुशियों का माहुल बन जाएगा मुस्कराहट भी मुस्कराती है जब आपके होटों से होकर आती है धन्यवाद दोस्तो इसी तरह की वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें